Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 8 अगस्त तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को ज़रूर पढ़ें और कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। अट्ठाईसवें आसियान क्षेत्रीय मंच के विदेश मंत्रियों की बैठक किस देश की अध्यक्षता में हुई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D, twenty eighth ASEAN regional forum foreign ministers meeting held under the chairmanship of Brunei Darussalam. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए, अट्ठाईसवीं ASEAN regional forum foreign ministers meeting ये हुई है 6 अगस्त 2021 को। किसकी चेयरमैनशिप में? ब्रुनई दारुसलम की चेयरमैनशिप में इसने अध्यक्षता की है। और भारत की ओर से जो भारत के विदेश मंत्रालय में जो राज्य मंत्री है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह, इन्होंने यहाँ पर भारत को रिप्रेजेंट किया है। आपको जानना चाहिए ब्रुनई, इसकी कैपिटल बंदर सेरी बेगावान ये है और इसकी करेंसी है ब्रुनई डॉलर। पहलवान बजरंग पुनिया ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में पुरुषों की फ्री स्टाइल की किस श्रेणी में कांस्य पदक जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है 45 केजी, 55 केजी, 65 केजी या फिर 75 केजी। तो सही आंसर रहेगा यहाँ पर हमारा option C, wrestler Bajrang Punia won the bronze medal in the men's free style 65 KG category at the Tokyo Olympics 2020। तो बजरंग पुनिया ने यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल जीता है पैंसठ केजी कैटेगरी में। और इन्होंने किसको हराया है? कजाकिस्तान के दौलत नियाज बेकोव को एट जीरो से इन्होंने यहाँ पर हराया है। और ये सोनीपत हरियाणा से है, ये भी आपको जानना चाहिए। ओलंपिक में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले ट्रैक एंड फील्ड एथलीट का नाम बताइए। तो ऑप्शन है आपके पास अतनु दास, नीरज चोपड़ा, सौरभ चौधरी या फिर शरद कमल अचंता। सो सही आंसर आप सभी जानते हैं, आंसर होगा option B. So Neeraj Chopra is the first track and field athlete who won a gold medal for India at the Olympics. तो देखिए, सूबेदार नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा जो है ये इंडियन जेवलिन थ्रोवर हैं, यानी कि भाला फेंक जो इवेंट होता है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं और इंडियन आर्मी में जूनियर कमीशन ऑफिसर हैं। और आपको जानना चाहिए ये पानीपत में, हरियाणा के पानीपत में खंडरा विलेज है, यहाँ से आते हैं।
तो देखिए ये फर्स्ट इंडियन एथलीट हैं जिन्होंने अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है ट्रैक एंड फील्ड इवेंट में। साथ ही अब ये पहले ट्रैक एंड फील्ड एथलीट बन गए हैं जिन्होंने ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता है। ट्रैक एंड फील्ड का मतलब क्या हुआ? इस तरह का इवेंट जिसमें जंपिंग, रनिंग और थ्रोइंग ये सभी यूज़ होते हैं, ठीक है। जंपिंग, रनिंग और थ्रोइंग ये यूज़ होते हैं, उनको बोलते हैं ट्रैक एंड फील्ड इवेंट। और साथ ही आपको जानना चाहिए अब तक भारत अब तक भारत की ओर से ओलंपिक्स में केवल दो ही लोगों ने इंडिविजुअल गोल्ड मेडल जीता है, यानी अकेलों ने जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है खुद ने, वो केवल ऐसे दो ही लोग हैं। एक तो हैं यही नीरज चोपड़ा, और इनसे पहले 2008 बीजिंग गेम्स जो बीजिंग ओलंपिक्स हुए थे, यहाँ पर अभिनव बिंद्रा जो शूटर हैं इन्होंने ये कीर्तिमान हासिल किया था। लेकिन ये ट्रैक एंड फील्ड में नहीं आते अभिनव बिंद्रा, ये तो शूटर हैं, ठीक है। यहाँ ये तो ट्रैक एंड फील्ड में नहीं आते ना, क्योंकि ना तो उसमें जंपिंग है और ना ही उसमें रनिंग है, ना ही इसमें थ्रोइंग है। तो ये जो नीरज चोपड़ा हैं ये first track and field athlete हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और इनको 2018 में, बात कर रहे हैं नीरज चोपड़ा की, अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने जो जिसमें गोल्ड मेडल जीता, जो फाइनल इवेंट हुआ, तो पहला जो इन्होंने भाला फेंक अपना जो किया उसमें 87.03 मीटर और उसके बाद सेकंड इवेंट 87.58 मीटर जो है फेंका। प्रोफेसर सी आर राव शताब्दी स्वर्ण पदक 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option C. So doctor C Rangarajan और doctor Jagdish Bhagwati have been awarded the Professor C R Rao Centenary Gold Medal 2020। और ये गोल्ड मेडल किसकी तरफ से दिया जाता है? इंडियन इकोनोमेट्रिक सोसाइटी यानी टाइज ट्रस्ट के द्वारा। तो इस ट्रस्ट ने दिया है professor C R Rao centenary gold medal किसको? Doctor Jagdish Bhagwati and doctor C Rangarajan को। और जो ये प्रोफेसर सी आर राव हैं, ये जो ये टाइज है इसके फाउंडर प्रेसिडेंट रह चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय हथकरघा या फिर हैंडलूम दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर होगा option C. So national handloom day is celebrated on August seven. तो सात अगस्त को मनाया जाता है नेशनल हैंडलूम डे। आपको बता दें साल 2015 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया था कि 7 अगस्त को अब से हम हर साल नेशनल हैंडलूम डे मनाएंगे। हैंडलूम मतलब कि आपने वो देखा होगा लकड़ी के यानी कि वुडन के फ्रेम्स होते हैं, ज़्यादातर वुडन फ्रेम्स होते हैं, और उसमें फिर जो भी जो बुनकर हैं वो जो नेचुरल फैब्रिक्स होते हैं, जैसे नेचुरल फाइबर्स होते हैं, जैसे कि ये कॉटन हो गया आपका, और आपका वूल सो वूल हो गया है ना, ऊन, कपास और रेशम, ये सभी होते हैं। तो इससे फिर अलग अलग तरह के फैब्रिक्स बनाए जाते हैं। वुडन फ्रेम्स होती है उसमें का, फिर का, जो कारीगर होते हैं वो कार्य करते हैं, तो उसको बोलते हैं हैंडलूम।
अच्छा, साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि जो पहला नेशनल हैंडलूम डे है ये 7 अगस्त 2015 को मनाया गया था, यानी कि इनॉग्रेट किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। कहाँ पर? चेन्नई में। अच्छा, 7 अगस्त को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 7 अगस्त 1905 को भारत में स्वदेशी मूवमेंट इसको लॉन्च किया गया था, तो इसी उपलक्ष्य में 7 अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष या अध्यक्षा का नाम बताइए जिन्हें 3 साल का विस्तार दिया गया है। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option B. So Rekha Sharma is the chairperson of the National Commission for Women who has been given 3 year extension. तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने रेखा शर्मा जो कि चेयरपर्सन है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, इनको इनका जो कार्यकाल है 3 साल का बढ़ा दिया है, और 3 साल का बढ़ा दिया है या फिर जब तक ये 65 साल की नहीं हो जाती तब तक, जो भी पहले इवेंट होगा तब तक। अगर ये पहले 65 साल की हो जाती है तो रिटायर हो जाएंगी, यदि इनका 3 साल का कार्यकाल पहले हो जाता है तो तब ये रिटायर हो जाएंगी। आपको जानना चाहिए जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा इसको जो पावर है वो कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा प्रोवाइड नहीं कराई गई है, ये इसका जिक्र जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मिलता है। ठीक है, तो इसका मतलब हो गया फिर स्टैट्यूटरी बॉडी, वरना हो जाती है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। तो आपको जानना चाहिए इसकी स्थापना 31 जनवरी 1992 को हुई थी और इसकी जो पहली हेड रही ये रही जयंती पटनायक। तो पहली हेड भी आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कभी कभी, तो याद रखिएगा नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की पहली हेड थी जयंती पटनायक। किस मंत्रालय ने पीएम दक्ष पोर्टल लॉन्च किया है? सही आंसर होगा option D. So Ministry of Social Justice and Empowerment launched PM Daksh portal. तो देखिए पीएम दक्ष पोर्टल और पीएम दक्ष मोबाइल ऐप इसको डेवलप किया है Ministry of Social Justice and Empowerment ने इन कोलैबोरेशन विद NEGD। और किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? जो Union Minister for Social Justice and Empowerment है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, इनके द्वारा भी इनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। तो देखिए दो चीज़ें हैं, एक तो ये कि Union Minister for Social Justice and Empowerment कौन है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हैं, क्योंकि नए नए बने हैं ये, ठीक है, तो इनका नाम आप याद रखिएगा। तो इन्होंने लॉन्च किया है पीएम दक्ष पोर्टल और पीएम दक्ष मोबाइल ऐप। तो इस ऐप के थ्रू जो भी शेड्यूल कास्ट हैं, बैकवर्ड क्लासेस हैं और जो सफाई कर्मचारी हैं, तो इनके जो स्किल डेवलपमेंट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो आप यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। और आपको जानना चाहिए दक्ष, जो यहाँ पर दक्ष लिखा है इसका मतलब क्या है? प्रधानमंत्री दक्षता और कुशलता संपन्न हितग्राही। और ये 2020-21 से ये स्कीम इम्प्लीमेंट की जा रही है। किस बैंक को सरकारी व्यवसाय यानी जो सरकारी बिजनेसेस होते हैं इसके लिए एजेंसी बैंक के रूप में सूचीबद्ध किया गया है? सही आंसर होगा option D. So Karnataka Bank has been empanelled as agency bank for government businesses.
तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो है कर्नाटक बैंक को इम्पैनल्ड कर दिया है एजेंसी बैंक के रूप में। किस लिए? जो गवर्नमेंट के बिजनेस होते हैं, यानी कि अब जो गवर्नमेंट के जो ट्रांजैक्शन है, मान लीजिए गवर्नमेंट की तरफ से किसी को पे करना है या गवर्नमेंट को किसी से रिसीव करना है, तो वो कर्नाटक बैंक के थ्रू भी अब उस तरह की ट्रांजैक्शंस हो पाएंगे, तो उसको बोलते हैं फिर एजेंसी बैंक। आपको जानना चाहिए कर्नाटक बैंक के सीईओ है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं महाबलेश्वरा एमएस और हेडक्वार्टर्स मंगलोर में है। और इसकी टैगलाइन या स्लोगन है your family bank across India. Zoological survey of India के निदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Dhriti Banerjee has become the first woman to be appointed as director of the Zoological Survey of India. तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के 105 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब कोई महिला इसकी डायरेक्टर बनी है। आंसर और इनका नाम है धृति बनर्जी। साथ ही आपको जानना चाहिए जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है इसकी स्थापना 1 जुलाई 1916 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर्स कोलकाता वेस्ट बंगाल में है। जितने भी फ्रेंड्स ये जो सर्वे वाले ऑर्गेनाइजेशन है ना, जैसे सर्वे ऑफ इंडिया हो गया, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हो गया, इन सब के हेडक्वार्टर्स की भी आप एक लिस्ट बना लीजिएगा, ये पूछ ले जाते हैं आपके एग्जाम में। केंद्रीय कैबिनेट सचिव का नाम बताइए जिन्हें 30 अगस्त 2021 के बाद सेवा में एक साल का विस्तार दिया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So Rajiv Gauba is the Union Cabinet Secretary who has been given 1 year extension in service beyond August 30, 2021। यानी 30 अगस्त को अगर ये रिटायर हो रहे होंगे तो उसके बाद इन्हें एक साल का कार्यकाल और इनका बढ़ा दिया गया है। तो अब इनका जो कार्यकाल है ये 30 अगस्त 2022 तक रहेगा। तो नाम याद रखिएगा, कैबिनेट सेक्रेटरी हैं ये राजीव गौबा। इब्राहिम रायसी ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option A. So Ebrahim Raisi sworn in as the president of Iran. तो देखिए जो इब्राहिम रायसी हैं, कभी कभी इस तरह से पूछ लेते हैं कि ये फॉर्मर क्या रहे हैं अपने देश के, तो फॉर्मर चीफ जस्टिस रहे हैं ईरान के, और अब ये ईरान के एट्थ प्रेसिडेंट के रूप में इन्होंने शपथ ले ली है। और किनको सक्सीड किया है? इन्होंने सक्सीड किया है हसन रूहानी को। अगर हम बात करें ईरान की, तो ईरान की कैपिटल तेहरान है। यहाँ की करेंसी ईरानियन रियल या फिर टोमन ये भी यूज़ की जाती है, लेकिन आप ये याद रखिएगा जो ऑफिशियल करेंसी है ये रियल है। अगर आप ईरान का जो सेंट्रल बैंक जो है उसकी अगर वेबसाइट देखेंगे तो वहाँ पर इस करेंसी का कोई जिक्र नहीं है, यही है रियल। साथ ही आपको जानना चाहिए यहाँ के सुप्रीम लीडर हैं अली खमेनेई।
क्योंकि ऐसी न्यूज़ आई थी ना कि जो ईरान है ये अपनी ऑफिशियल करेंसी टोमान को बना लेगा, इसलिए मैंने आपको बताया है कि ऑफिशियल करेंसी रियाल ही है इसकी। Balakot air strike how India avenged Pulwama नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर होगा option B. So Manan Bhatt is the author of the book titled Balakot air strike how India avenged Pulwama. तो देखिए नेवी वेटरन रहे हैं, यानी भारतीय नेवी में अपना योगदान दे चुके हैं मनन भट्ट, तो इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है और किसके द्वारा पब्लिश की गई है? गरुड़ प्रकाशन के द्वारा। आप सभी जानते हैं पुलवामा जम्मू एंड कश्मीर में 14 फरवरी 2019 को जो टेरर अटैक हुआ था उसमें हमारे जो सीआरपीएफ के 40 जवान हैं वो शहीद हो गए थे। तो उसके बाद फिर भारत ने जवाबी कार्रवाई करते हुए 26 फरवरी 2019 को जो है बालाकोट पाकिस्तान में जो भी यहाँ पर टेरर लॉन्च पैड्स हैं इन्हें उड़ा दिया था। भारत के पहले bio bank for heart failure research का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? ऑप्शन है आपके पास केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या फिर उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर सही आंसर होगा option A. So India's first biobank for heart failure research inaugurated in Kerala. तो देखिए केरल में है ये Shri Chitra Thirunal institute for medical sciences and technology, तो ये केरल में है। तो यहाँ पर इंडिया का first national heart failure biobank NHFB इसको इनोग्रेट किया गया है। तो यहाँ पर देखिए कई तरह की आप जानते ही हैं कि कितना आजकल आम कॉमन समस्या हो गया है ये हार्ट फेलियर, तो इससे रिलेटेड जो भी डेटा मिल पाएगा वो यहाँ पर कलेक्ट किया जाएगा। साथ ही ब्लड बायोप्सीज और क्लिनिकल डाटा जो सब है, ताकि जो इससे रिलेटेड जो थेरेपीज़ हैं उनमें सहायता मिल सके। ठीक है, तो एक जब डेटा कलेक्ट हो जाता है अलग अलग तरह का, तो उसी से ही जो डॉक्टर हैं वो निष्कर्ष पर पहुँच पहुँच जाते हैं कि किस तरह से हम हमें अब आगे का इलाज कराना है। तो इसीलिए ये यूज़ होगा बायोबैंक। निम्नलिखित में से किस संगठन ने हेल्थ क्वेस्ट स्टडी की शुरुआत की है, यानी कि इसको लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option A. So ISRO launched health quest study. पहले तो आपको ये जानना चाहिए क्वेस्ट का मतलब है quality upgradation enabled by space technology. तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो ने लॉन्च किया है हेल्थ क्वेस्ट स्टडी। तो इसका मकसद क्या है, जो हेल्थ केयर सिस्टम है, तो हेल्थ केयर सिस्टम से रिलेटेड जो भी पढ़ाई है, ठीक है, उसको जो है अपग्रेड करना। किसको यूज़ करके, जो इसरो का जो अपना क्वालिटी स्टैंडर्ड है उसको यूज़ करके, जो इसरो ने अपने स्टैंडर्ड बनाए हुए हैं उसको यूज़ करके स्पेस टेक्नोलॉजी की भी इसमें सहायता ली जा सकती है। तो हेल्थ केयर सिस्टम को यहाँ पर अपग्रेड करने से रिलेटेड है हेल्थ क्वेस्ट स्टडी। आपको जानना चाहिए इसरो के चेयरमैन डॉक्टर के शिवन है, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है और इसकी स्थापना 15 अगस्त नाइन उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी, फिफ्टींथ अगस्त 1969।
एस एस बाबू नारायण, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल से जुड़े हुए थे? सही आंसर होगा option D, S S Babu Narayan who passed away recently was associated with football. तो एस एस यानी कि शंकर सुब्रमण्यम या फिर इन्हें कहते हैं बाबू नारायण, तो ये टू टाइम्स ओलंपियन रहे हैं और इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये जो 1956 और 1960 के जो ओलंपिक्स हुए हैं इसमें भारत के गोलकीपर रहे थे। कोर कमांडर वार्ता के बारहवें दौर में एक समझौते के बाद भारत और चीन ने पूर्वी लद्दाख के किस क्षेत्र से अलग होने की पहल की है, यानी डिसएंगेजमेंट, यानी कि दोनों की जो सेनाएं हैं वो पीछे हटेंगी, दोनों के जो जवान हैं वो पीछे हटेंगे। तो सही आंसर होगा option A. So India and China have undertaken disengagement from Gogra area of eastern Ladakh following an agreement at the twelfth round of corps commander talks. तो यहाँ पर जो है बातचीत हुई है दोनों ही साइड से, तो इन्होंने कहा है जो ईस्टर्न लद्दाख का जो गोगरा एरिया है, जो गोगरा क्षेत्र है, यहाँ से हम दोनों ही पीछे हटेंगे। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is LTRO in context of banking? Answer is long term repo operation. What is the capital and currency of Mozambique? Answer is capital is Maputo and currency is Metical. Valley of Flowers National Park is in which state? Answer is Uttarakhand. Hiroshima Day is observed every year on which day? Answer is August 6. Sudirman Cup, a biennial event, is associated with which sport? Answer is badminton. तो आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए हैं पांचों ही क्वेश्चंस के। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। अब देख लेते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। Name the Bharat Biotech's MD and CEO, यानी कि भारत बायोटेक के जो एमडी एंड सीईओ इनका नाम आपको बताना है। Mouling National Park is located in which state? What is the capital and currency of Madagascar? Who is the current captain of the Indian women's hockey team? Who currently heads the Public Accounts Committee constituted by the Parliament of India? ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इसके फिलहाल जो चीफ हैं, जो अध्यक्ष हैं, ये कौन है। तो पांचों क्वेश्चंस का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, खास करके सेकंड क्वेश्चन और फिफ्थ क्वेश्चन का तो आप बिल्कुल ही बताइएगा। और यदि आप एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही गाइस, current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ जो भी फेलो एस्पिरेंट्स हैं उनके साथ हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट को शेयर ज़रूर करें। और आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.